Hello everyone, welcome back to my channel, my name is Priyadogra and I'm back again with another video. आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर राई हूँ, Data Science Projects. तो ये वीडियो उन लोगों के लिए उसफुल रहने वाली है, जो की स्टूडेंस है या फिर प्रोफेशनल है या इस फील्ड से बिलॉंग करते हैं और प्रोजेक्स पे काम करना चाहते हैं. तो मैं आपको ये प्लाटफॉम बताने वाली हूँ, जहां पे आपको ये प्रोजेक्स मिलने वाले हैं, कैसे आप उन पे काम कर सकते हैं, कैसे आप उन पे अनालिसिस कर सकते हैं, किस तरह के प्रोजेक्स रहने वाले हैं, वो सारी डीचल आज को आपको इस वीडियो में द subscribe to it and don't forget to hit the bell icon so that you never miss an update also I am active on my telegram channel so if you want to ask me anything related to free courses certification or anything related to your career then you can join me there now I am going to tell you about these projects so these projects are provided by i-tronic solution here I am going to tell you two projects that are going to work on that is a case study on suicides and the second case study is on movies so I am going to tell you in the description of this data set you will be able to work on this data set so first the data set that you have here is your suicide case data set here you have the data set available from 2001 to 2012 in that you will tell you that if you want to predict suicide so how can you do this data set rockfulness Act here you will be year-wise state-wise gender-wise here you will have data available and what this cause are points to make 1990D those those things will have gone to it so there will be these chains at the house you will tell you about it या फिर अगर आप यह देखना चाहते हैं कि सियर में किस स्टेट में कितने मेल थे और कितने फीमेल थे उस सुसाइड में तो वो चीज भी आप यहां से देख सकते हैं अब बात आती है कि इस data set को use करके अगर आप future predict करना चाहते हैं अब यह देखना चाहते हैं कि 2020 में कितने suicide जो है वो हुए है यह 2022 में कितने suicide जो है वो होने वाले है तो वो किस तरह से आप predict कर सकते है using this data set तो मैं वो आप बताना चाहूँगी कि इस चीज के लिए आपकी जो machine learning की algorithms है आपकी linear regression एक और आपकी पास यहाँ पे जो है वो machine learning की algorithm है that is your polynomial regression algorithm तो यूज करके यहाँ पे किस तरह से आप data पे predict कर सकते हैं तो वो सारी चीज़े आपको इस course में जो है वो सिखाई जाने वाली है चलिए देख लेते हैं किस तरह से हम इस project पे काम कर सकते हैं उस पे आपको एक video यहाँ पे मिल जाएगी तो आप जानते ही है सबसे पहले आपको क्या करना है get enrolled पे click करना है जिसे आप यहाँ पे click कर लेंगे उसके बाद जो है आप इस course में enroll हो जाएंगे सबसे पहले आपको इस course में enroll होने से पहले आपको यहाँ पे login sign up करना पड़ेगा जो कि आप जानते ही है अगर आपका already account है तो आप login कीजी अगर नहीं है तो आप यहाँ से sign up भी कर सकते है तो आप देख सकते है courses में ही आपके पास जो है वो detail आजाएगी आपको क्या करना है बस यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ आपको बताया गया है किस तरह से आप प्रेडिक्ट कर सकते हैं इस case study पे कैसे काम कर सकते हैं आप तो वो चीज़ आपको यहाँ पर फर्स्ट वीडियो में बताएगी है नेक्स अगर आप इस डेटा सेट पे काम करना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं वो भी अवैलेबल है आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और साथ ही में आपके पास जुपीटर नोट बुक की फाइल जो है वो भी अवैलेबल है यहाँ से आपको बताना चाहूंगी यहाँ पर बताना चाहूंगी कि यह अईसा डेटा सेट है जो है वो आपके पस कुछ रोज या कुछ कॉलम्स जो है वो यहाँ पर मिसिंग भी रहने वाले है तो उसमें आप perform कर सकते हैं अपनी data cleaning तो data cleaning भी आपको यहाँ पर perform करनी पड़ेगी उसके बाद आप यहाँ पर analysis भी कर सकते हैं और production भी कर सकते हैं analysis में आपका इस तरह का position रह सकता है कि अगर आप किसी भी तरह की movies बनाना चाहते हैं वो action movie हो, thriller हो, comedy हो, romantic हो so वो आप किस तरह की movies जो है वो जादा demanding हो सकती है किस तरह की movies जो है वो जादा popular हो सकती in the coming years so वो आप analyze कर सकते है, predict कर सकते है using this data set या फिर आप यह भी देख सकते है कौन से director को जो है वो कौन से actor को hire करना चाहिए या कौन से actor को अगर वो किसी movie में लेंगे तो उनको जादा benefit होगा so वो सारी चीज़े जो है वो आप predict कर सकते है using this data set तरह से आप इस पे काम कर सकते है तो वो चीज़ आपको यहाँ पे बताई गई है आपको click करना है get enrolled पे जैसे आप यहाँ पे click करेंगे मैं आपको बताना चाहूंगी यहाँ पे भी दो sections आपके पास दिये गए है इस section में बताया जाएगा कैसे आप data cleaning कर सकते है कैसे आप data analysis कर सकते है using python on this data set so वो आप यहाँ से perform कर सकते है then after जब आप यहाँ पे यह सीख जाएंगे किस तरह से आप data analysis कर सकते है आप यहाँ से download कर सकते है इनका data set और साथ ही में आपके पास यहाँ पे जुपीटर notebook की file भी available है एक बार आपके दोनों data sets में जो है वो lessons complete हो जाएंगे then after आप देख सकते हैं हाँ पे आप इनकी certification भी ले सकते है certification में आपको दिखाना चाहूँगी कुछ इस तरह की certification मिलती है आपको at the end जब आप यह दोनों data science के projects जो है वो यहाँ से complete कर लेते हैं एक बार आपको projects का complete information मिल जाएगा आपके लिए मैं बताना चाहूँगी यह video बहुत ही helpful रहने वाली है अगर इस फील से बिलॉंग करते हैं तो आपको एक practical insight मिल जाता है कैसे आप इस field में काम कर सकते हैं कैसे आप डेटा सेट में काम कर सकते हैं तो दोनों sections को जादा lengthy sections नहीं है कम duration के sections है तो मैं आपको यह बोलूँगे आप जरूर से इन videos को जरूर से देख लीजे because आपको पूरा complete process बता चल जाएगा कैसे आप इन data sets में काम कर सकते हैं आपको at the end जो है यहाँ पे certification भी इनकी तरफ से मिल जाएगी तो और क्या चाहिए so that's it for today I hope आपको यह वीडियो जो है वो पसंद आई है और helpful भी लगी है अगर helpful लगी है तो प्लीज आप इसको like and share जरूर करिए and in case अगर आपको इसी तरह की वीडियो और चाहिए तो आप मुझे comment section में भी बताईए and ऐसी वीडियो की update के लिए और ऐसी वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीचे and do not forget to join my telegram channel वहाँ पे आप चानते है इसी तरह की वीडियो की सबसे पहले update आती है so आज के लिए बस इतना ही thank you so much have a good day